दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार में दो दिन बाद दो डिग्री तक गिरेगा तापमान, अब सुबह शाम बढ़ेगी ठंड। जी हाँ, बिहार में अगले दो दिन में पारे में गिरावट आएगी, खासकर न्यूनतम तापमान में दो डिग्री तक नीचे जाएगा। सुबह में मौसम अभी शुष्क बना हुआ है। राज्य के उत्तर पश्चिमी भाग में आंशिक बारिश भी हुई है, लेकिन धीरे धीरे उस क्षेत्र में भी मौसम साफ होगा। मौसमविदों के मुताबिक अगले दो दिनों में पारा दो डिग्री तक नीचे जा सकता है। आपको बता दें कि पटना सहित राज्य भर में उत्तर पश्चिमी हवाओं का प्रभाव धीरे धीरे बढ़ रहा है। मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार अभी कुछ दिन कोहरे की स्थिति नहीं बनने वाली है, लेकिन सुबह शाम ठंड में बढ़ोतरी हो सकती है। खबर, बिहार में मतदाता सूची में नाम दर्ज कराने का आ गया मौका, 18 वर्ष से कम उम्र वाले भी कर सकेंगे आवेदन। जी हाँ, बिहार में चुनाव आयोग पहली नवंबर से मतदाता सूची पुनरीक्षण अभियान शुरू करेगा। इसके तहत पहली जनवरी 2022 में 18 वर्ष की आयु पूरी करने वाले नव युवा मतदाता बनने के लिए आवेदन कर सकते हैं। आयोग ने मतदाता सूची के पुनरीक्षण का कार्यक्रम जारी कर दिया है। कार्यक्रम के अनुसार पहली नवंबर को राज्य की विधानसभा की मतदाता सूची का ड्राफ्ट प्रकाशित किया जाएगा। इसी दिन से 18 वर्ष के ऊपर आयु के सभी मतदाताओं को आवेदन करने का मौका मिलेगा। युवा पहले से 30 नवंबर तक बीएलओ के माध्यम से आवेदन पत्र देकर विधानसभा के मतदाता सूची में नाम शामिल करा सकते हैं। साथ ही मतदाताओं को अपने नाम, पता और आयु में संशोधन कराने का अवसर भी मिलेगा। छठ घाट पर बच्चे और बुजुर्ग नहीं जा पाएंगे। जानिए बिहार में छठ महापर्व की गाइडलाइन, घाट पर सोशल डिस्टेंसिंग से करनी होगी पूजा। जी हाँ, लोक आस्था के महापर्व छठ पर कोरोना का साया होगा। संक्रमण से बचाव को लेकर सरकार नई गाइडलाइन तैयार कर रही है। इसमें बाहर से आने वालों के टेस्टिंग और ट्रेसिंग को लेकर बड़ी प्लानिंग है। छठ महापर्व को लेकर बच्चों और बड़ों के साथ व्रतियों के लिए अलग अलग नियम होगा। इस नियम का सख्ती से पालन कराने को लेकर घाटों पर सीसीटीवी के साथ वॉच टावर बनाया जाएगा। व्रतियों को लेकर विशेष रूप से गाइडलाइन होगी, जिसमें छठ के दौरान गंगा में डुबकी लगाने पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है। इस बार सरकार अधिक से अधिक लोगों से घर में ही छठ पर्व मनाने की अपील कर सकती है। घाटों पर गंगा के बढ़ते जलस्तर को लेकर ऐसी प्लानिंग चल रही है। भीड़ में कोरोना के खतरे को लेकर छोटे बच्चों को घाट पर जाने से रोका जा सकता है। वहीं बड़े लोगों के लिए मास्क का नियम प्रभावी रहेगा और घाट पर लोगों से सोशल डिस्टेंसिंग के नियम का पालन करने को लेकर दबाव होगा। साथ ही सर्दी बुखार से पीड़ित लोगों को घर से ही छठ पर्व मनाने की अपील की गई है।
बच्चे बीमार और वृद्ध लोग घाट पर नहीं जाने की अपील की गई है। छठ करने वालों को अर्घ देने के दौरान डुबकी नहीं लगाने को लेकर विशेष जोर रहेगा। गंभीर बीमारियों से ग्रसित व्यक्तियों को भी छठ घाटों पर नहीं जाने की सलाह दी जाएगी। बड़ी खबर, बिहार पुलिस में 1400 पदों पर होगी बम्पर बहाली, सरकार का बड़ा फैसला। जी हाँ, बिहार सरकार बम्पर बहाली लेकर आई है। मिली जानकारी के अनुसार करीब 1400 पदों पर बहाली की जानी है। सूबे के प्रमुख सरकारी अस्पतालों के परिसर में ही अग्निशमन केंद्र यानी फायर ब्रिगेड सेंटर स्थापित किए जाएंगे ताकि अगलगी या इमरजेंसी की घटना होने पर तुरंत कार्रवाई की जा सके। पहले चरण में राजधानी के चार सरकारी अस्पतालों का चयन अग्निशमन केंद्र के लिए किया गया है। इसके बाद इसका विस्तार दूसरे सरकारी अस्पतालों के साथ ही निजी अस्पतालों में भी किया जाएगा। गृह विभाग ने इस दिशा में पहल शुरू कर दी है। आपको बता दें कि इसके लिए बिहार पुलिस रेडियो संगठन के अंतर्गत पुलिस पदाधिकारियों और सिपाही के चौदह सौ से अधिक पदों पर नियुक्ति की जाएगी। गृह विभाग ने इसको लेकर पुलिस मुख्यालय से आगे की सूचना मांगी है। इसके तहत बिहार पुलिस रेडियो संगठन में साक्षर सिपाही के नौ सौ उनहत्तर, चालक सिपाही के चौदह, सहायक अवर निरीक्षक के चार सौ चौरासी, पुलिस अवर निरीक्षक के सत्रह, पुलिस निरीक्षक के अड़तीस और पुलिस उपाधीक्षक के एक पद पर रोस्टर क्लियरेंस के फलस्वरूप नियुक्ति की प्रक्रिया की जा रही है। बड़ी खबर, महंगाई की भीषण मार के लिए तैयार रहिए, कुछ महीने में डेढ़ सौ रुपये होगा पेट्रोल का भाव, डीजल के दाम में भी होगा भारी इजाफा। जी हाँ, देश में पेट्रोल डीजल के साथ साथ रसोई गैस के बढ़ते दाम से अभी ही परेशान है तो आपकी मुसीबतें और बढ़ने वाली है। कुछ महीने बाद भारत में पेट्रोल का दाम डेढ़ सौ रुपये प्रति लीटर तक जा सकता है। वहीं डीजल का भाव भी एक सौ चालीस रुपये तक जाएगा। एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था के रिसर्च में ये बातें सामने आई है। पेट्रोल डीजल के दाम में इजाफे के कारण दूसरे सामानों के भाव में भी भारी वृद्धि होगी। आपको बता दें कि गोल्डमैन सैक्स के रिसर्च में कहा गया कि कच्चे तेल की कीमत एक सौ सैंतालीस डॉलर प्रति बैरल के ऑल टाइम हाई लेवल को भी टच कर सकती है, यानी कच्चे तेल की कीमत उस स्तर तक जाएगी जितने पहले कभी नहीं पहुंची थी। अगली बड़ी खबर, बिहार में अब वाहनों का फिटनेस फेल होने पर पचास रुपये प्रतिदिन जुर्माना, सरकार ने वापस ली कोविड के दौरान मिल रही छूट। जी हाँ, राज्य में वाहनों का फिटनेस होने पर पचास रुपये प्रतिदिन जुर्माना लगेगा। परिवहन विभाग ने कोविड के दौरान फिटनेस पर जुर्माने की राशि में छूट दी थी। फिटनेस फेल होने वाले दोपहिया व तीन पहिया वाहनों में दस रुपया, व्यावसायिक ट्रैक्टर से पंद्रह रुपये, छोटे चार पहिया वाहनों से तीस रुपये और भारी व्यावसायिक वाहनों से तीस रुपये जुर्माना लिया जा रहा था। इसकी समय सीमा तीस सितंबर थी, यानी कोविड के दौरान वाहन मालिकों को दी जाने वाली छूट को सरकार ने वापस ले लिया है। अब फिटनेस फेल होने पर पहले की तरह पचास रुपये प्रतिदिन के हिसाब से जुर्माना लगेगा। इससे बचने के लिए फिटनेस प्रमाण पत्र की वैधता समाप्त होने से पहले रिन्यूअल के लिए तत्काल आवेदन देना होगा। इसके साथ ही फिटनेस शुल्क की राशि जमा कर चालान कटानी होगी।
बड़ी खबर, विधानसभा में जिस विधेयक को पास कराने पर हुआ था जबरदस्त बवाल, नीतीश सरकार ने वो सशस्त्र पुलिस बल विधेयक को लागू कर दिया। जी हाँ, बिहार में सशस्त्र पुलिस बल विधेयक लागू कर दिया गया है। गृह विभाग ने इसे लागू करने से संबंधित अधिसूचना भी जारी कर दी है। आपको बता दें कि बिहार में विशेष सशस्त्र पुलिस अब किसी भी संदिग्ध की तलाशी के साथ साथ जब्ती और गिरफ्तारी का अधिकार रखेगी। फिलहाल इस बल को बोधगया स्थित महाबोधि मंदिर और दरभंगा एयरपोर्ट की सुरक्षा में तैनात किया जाएगा। इस विशेष सशस्त्र पुलिस को यह अधिकार होगा कि वह अपराध रोकने के लिए संदेह के आधार पर किसी व्यक्ति की तलाशी ले और गिरफ्तारी कर पाए। साथ ही प्रतिष्ठानों की सुरक्षा में तैनात अधिकारी बिना वारंट और मजिस्ट्रेट की अनुमति के किसी संदिग्ध को गिरफ्तार करने का अधिकार रख पाएंगे। अगली बड़ी खबर, बिहार में परते रह गए खेतों पर मिलेगा मुआवजा, जानिए किसको कितना मिलेगा मुआवजा। तेईस जिलों में बाढ़ बारिश के कारण रह गई है ऐसी जमीनें। जी हाँ, बाढ़ और अत्यधिक बारिश के कारण जो खेत परती रह गए हैं उन पर बिहार सरकार किसानों को मुआवजा देगी। कृषि विभाग ने राज्य के ऐसे तीस जिलों को चिन्हित कर लिया है जहां अत्यधिक बारिश और बाढ़ के कारण खेतों में फसल नहीं लग पाई है। बाढ़ और अत्यधिक वर्षा के कारण खेती योग्य परती रह गई जमीन के लिए भी कृषि विभाग किसानों को मुआवजा देगी। कृषि मंत्री अमरेंद्र प्रताप सिंह ने कहा कि अब तक राज्य के तीस जिलों को चिन्हित कर लिया गया है। उनके मुताबिक पटना, नालंदा, भोजपुर, बक्सर, भभुआ, गया, जहानाबाद, सारण, सिवान, गोपालगंज, मुजफ्फरपुर, पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, सीतामढ़ी, वैशाली, दरभंगा, मधुबनी, समस्तीपुर, बेगूसराय, मुंगेर, शेखपुरा, लखीसराय, खगड़िया, भागलपुर, सहरसा, सुपौल, मधेपुरा, पूर्णिया, अररिया और कटिहार ऐसे जिले हैं जहां बाढ़ और अत्यधिक बारिश के कारण फसल क्षति हुई है। साथ ही आपको बता दें कि वर्षा पर आश्रित रहने वाले फसल क्षेत्र के लिए अड़सठ सौ रुपये प्रति हेक्टेयर, जबकि सिंचित क्षेत्र के लिए तेरह हजार पाँच सौ रुपये प्रति हेक्टेयर मुआवजा मिलेगा। शाश्वत फसल के लिए अठारह हजार रुपये प्रति हेक्टेयर की दर से मुआवजा दिया जाएगा। वहीं परती भूमि के लिए अड़सठ सौ रुपये प्रति हेक्टेयर की दर से कृषि इनपुट अनुदान दिया जाएगा। अगली बड़ी खबर, सहरसा, दरभंगा व सोनपुर से चलेगी तीन जोड़ी स्पेशल ट्रेनें। जी हाँ, त्योहारी सीजन में यात्रियों की सुविधा के लिए पूर्व मध्य रेलवे द्वारा 1 नवंबर 2021 से अगली सूचना तक सहरसा, सरायगढ़, दरभंगा, हरनगर तथा सोनपुर, समस्तीपुर के मध्य तीन जोड़ी पैसेंजर स्पेशल ट्रेन का परिचालन शुरू करने जा रहा है। जिन ट्रेनों का परिचालन शुरू किया जा रहा है उसमें Saharsa Saraigarh DEMU passenger, Saraigarh Saharsa DEMU passenger, Darbhanga Harnagar passenger, Harnagar Darbhanga passenger special train, Sonpur Samastipur passenger special train और समस्तीपुर सोनपुर पैसेंजर स्पेशल ट्रेन शामिल है।
अगली बड़ी खबर, सरकार का बड़ा फैसला, अब राशन की दुकानों से भी खरीद सकेंगे रसोई गैस सिलेंडर। जी हाँ, केंद्र सरकार ने बुधवार को कहा कि वह राशन की दुकानों के जरिए छोटे एलपीजी सिलेंडर की रिटेल बिक्री की इजाजत देने पर विचार कर रही है। इसके साथ इन दुकानों के जरिए वित्तीय सेवाएं भी पेश की जाएगी। पीटीआई के मुताबिक इन मुद्दों पर राज्य सरकारों के साथ एक वर्चुअल बैठक में चर्चा की गई है, जिसकी अध्यक्षता खाद्य सचिव सुधांशु पांडे ने की है। बैठक में इलेक्ट्रॉनिक्स और IT मंत्रालय, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय से प्रतिनिधि भी शामिल हुए हैं। बड़ी खबर, बिहार में दिसंबर तक खोलेंगे 21 नए सीएनजी स्टेशन, पटना समेत इन जिलों में तेजी से चल रहा है काम। जी हां, अगले दो माह में पटना के साथ मुजफ्फरपुर, भोजपुर, जहानाबाद, औरंगाबाद, वैशाली जैसे जिलों में नए सीएनजी स्टेशन खुलेंगे। अगले दो माह में कुल 21 नए सीएनजी स्टेशन खोले जाएंगे। वहीं वर्तमान में पटना में 12, बेगूसराय में दो, जबकि रोहतास, गया और नालंदा में एक एक सीएनजी स्टेशन है। दिसंबर तक सीएनजी स्टेशनों की संख्या 38 तक करने का लक्ष्य है। पटना में बाढ़, घोसवारी, बख्तियारपुर और पंडराक में नए सीएनजी स्टेशन खुलेंगे। बड़ी खबर, सबको बाहुबली बनाने के लिए अगले महीने से केंद्र सरकार की नई मुहिम। जी हाँ, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने बुधवार को कहा कि सरकार कोरोना संक्रमण बीमारी के खिलाफ अगले महीने से नई मुहिम की शुरुआत करने जा रही है। हर घर दस्तक मुहिम के तहत स्वास्थ्य कर्मी घर घर जाकर लोगों को टीका लगाएंगे। इस दौरान दूसरे डोज से वंचित लोगों के साथ ही अब तक एक भी डोज नहीं लगवाने वालों को भी टीका दिया जाएगा। स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि मुख्य तौर पर फोकस देश के उन 48 जिलों पर किया जाएगा जहां 18 साल या इससे अधिक उम्र के 50 फीसदी से कम आबादी को कोरोना का टीका लगा है। बड़ी खबर, बिहार में ड्राइविंग लाइसेंस बनवाना हुआ आसान, टेस्ट के नियमों में बदलाव से मिलेगी राहत। जहां बिहार में अस्थायी लाइसेंस के आवेदक के लिए अब ड्राइविंग टेस्ट पास करना आसान होगा। परिवहन विभाग ने टेस्ट के नियमों को थोड़ा सरल कर दिया है। जी हां, पटना के जिला परिवहन अधिकारी श्री प्रकाश ने बताया कि परिवहन मुख्यालय ने टेस्टिंग ट्रैक पर टेस्ट देने को थोड़ी राहत देने का निर्णय लिया गया है। पहले टेस्ट देते समय जमीन पर पैर रखने पर असफल कर दिया जाता था। अब टेस्ट देते समय गलती से जमीन पर दो बार पैर रखने पर भी उन्हें फेल नहीं किया जाएगा। आपको बता दें कि पटना में ड्राइविंग टेस्ट के लिए कंप्यूटराइज्ड टेस्टिंग ट्रैक तैयार कर लिया गया है। इसमें किसी प्रकार की पैरवी काम नहीं करती है और सब कुछ स्वतः कंप्यूटर में रिकॉर्ड होते जाता है। बिहार के बाकी जिलों में भी जल्द ही ऐसे ट्रैक बनवाने की योजना है। इसमें अधिकारी की मनमानी भी नहीं चलती है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि पेट्रोल के दाम बढ़ने से सबसे ज़्यादा नुकसान किसको होने वाला है। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं।